देश में कोरोना की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। बीते 24 घंटे में भारत में दो लाख तिहत्तर हजार आठ सौ दस नए मरीज मिले हैं और सोलह सौ उन्नीस लोगों की मौतें हुई हैं। भारत में अब कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ पचास लाख इकहत्तर हजार पर पहुंच गई है। एक्टिव मरीजों की संख्या उन्नीस लाख उनतीस हजार तीन सौ उनतीस है, जबकि अब तक कुल एक लाख अठहत्तर हजार सात सौ उनहत्तर लोग कोरोना से जान गंवा चुके हैं। इसे रोकने के लिए अब तक बारह करोड़ अड़तीस लाख तिरपन हजार लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है। कोविड संक्रमण और उससे होने वाली मौतों को रोकने के लिए तमाम तरह के उपाय किए जा रहे हैं।